वर्गाकार पेपर से आकृतियों को नापना। भाग दो size of shapes using square sheet part two. इस वीडियो में हम जानेंगे कि कठिन आकृतियों को कैसे नापा जा सकता है और कैसे आकृतियों की उनके नाप के आधार पर तुलना की जा सकती है।
पापा, आप इतनी देर से इस नक्शे में क्या देख रहे हैं?
वंदना, मैं अपने खेत में मछली पालने के लिए एक छोटा सा तालाब बनाना चाहता हूँ। उसके लिए मैंने एक इंजीनियर से अपने खेत और उसमें बनाए जाने वाले तालाब का नक्शा बनवाया है। यह देखो, यह हमारे खेत का नक्शा है और इसमें यह तालाब दिखाया गया है। मैं चाहता हूँ कि हमारे खेत का तालाब खेत के नाप का एक चौथाई हो। अब इंजीनियर के दिए हुए इस नक्शे से मैं यह पता नहीं लगा पा रहा हूँ कि तालाब हमारे खेत का एक चौथाई है या नहीं।
पापा, इसमें तो मैं आपकी मदद कर सकती हूँ।
कैसे?
मैडम ने हमें कठिन आकृतियों के माप लेना सिखाया है और इस नक्शे में दिखाई गई खेत और तालाब दोनों की आकृति कठिन है।
अच्छा तो नाप के बताओ कि तालाब का नाप हमारे खेत के कुल माप का चौथाई है या नहीं?
पहले हम पूरे खेत का माप निकाल लेते हैं।
लेकिन कैसे निकालेंगे?
देखिए, ये खेत कुछ वर्गों को पूरी तरह घेर रहा है, इनको गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी। इस खेत के द्वारा पूरे घिरे हुए खेतों की संख्या है एक सौ चौरासी। अब उन वर्गों को भी गिन लेते हैं जो आधे या आधे से ज़्यादा घिरे हुए हैं। उनकी संख्या है चौबीस। इस खेत के द्वारा कुछ कुछ वर्गों को आधे या आधे से कम घेरा गया है। उनको हम नहीं गिनेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इस खेत ने लगभग एक सौ चौरासी प्लस चौबीस वर्गों को घेरा है। इसका मतलब हुआ कि लगभग 208 वर्गों को इस खेत ने घेरा है।
ऐसा लग तो रहा है।
अब आप चाहते हैं कि खेत के एक चौथाई हिस्से में तालाब बने। इसका मतलब हुआ कि तालाब 208 भाग चार वर्गों को घेरना चाहिए। यानी लगभग बावन वर्गों को यदि इस तालाब ने घेरा है तो हम कह पाएँगे कि इस तालाब ने एक चौथाई खेत को घेरा है।
हाँ, बात तो तुम्हारी सही है।
अब इस तालाब के द्वारा घेरे हुए पूरे वर्गों को गिन लेते हैं।
जो वर्ग पूरी तरह से घेरे गए हैं, उनकी संख्या है चौंतीस। अब उन वर्गों को गिनेंगे जिनको आधा या आधे से ज़्यादा घेरा गया है। उन वर्गों की संख्या है अट्ठारह। जो वर्ग आधे से कम घेरे हुए हैं, उनको नहीं गिना जाएगा। इसका मतलब हुआ कि इस तालाब ने चौंतीस प्लस अट्ठारह बराबर बावन वर्गों को घेरा हुआ है, जो कि खेत के द्वारा घेरे गए वर्गों की संख्या 208 का चौथाई है। इसका मतलब ये हुआ पापा कि इंजीनियर ने सही नाप निकाले हैं। ये तालाब हमारे खेत के एक चौथाई हिस्से को ही घेरेगा।
अरे वाह वंदना, तुम तो पूरी इंजीनियर बन गई हो।
नहीं पापा, उसके लिए तो अभी बहुत पढ़ना बाकी है।
आज आपने जाना कि कठिन आकृतियों को इस आधार पर नापा जा सकता है कि वह कितने वर्ग घेर रही है और आकृतियों को नापते समय सिर्फ उन्हीं वर्गों को गिना जाता है जो आधे या आधे से ज्यादा घिरे हों। जो वर्ग आधे से कम घिरे होते हैं उनको नहीं गिना जाता।